हेलो वियोर्ज, रविट ना आधना सेशन मां आपणे मासिंग नू यूस करीने कॉम्प्लेक्स जोमेट्री अने हाई राइस बिल्लिंग कई रिते बनावुते जोईशू स्क्रीन उपर देखाई छे तेम आ दूबई नू फेमस टावर क्यान टावर छे जो इन्फिनिटी टावर तरेके उलखाई छे आ टावर नी विशिष्टा है छे के ए 306 मीटर जे लांबू छे एने लगबग 76 फ्लोर से ए बद्धाज फ्लोर 1.2 डिग्री साथे रोटेट थाईला छे एले के टोटल बिल्लिंग 90 डिग्री ट्विस्ट था एलू छे आज आपने जो इशू रेविट मा आनू इजी मॉडलिंग काही रीते करवानू आ बिल्कुल कंसेप्शियल मॉडलिंग छे रॉफ मॉडल छे एमा कोई अंस्ट्रेक्शन डिटेल्स के आर्किटेक्टेक्च अणना मासिंग थी बना गिये एनना माटे सौथी पहला हुँ जे मारी पासे रेफरेंस से एयर रेफरेंस अत्याना लाई नाओ आ जे छे मारी बिल्दिंग नी हाइट नो मने reference मले छे आनने आ बधा जे प्लां्स ते तिपिकल फ्लोर प्लां छे जे दरेक दरेक फ्लोर उपर छे तो आपन ने आ इमेज ने scale करी शे और जे ना थी मनने आ reference मले रेशे प्लांड ना dimension नो केमके मने height नो reference अई या थी मलई रहे छे पण प्लान मा मने कोई कया dimension छे एनो reference नथी मारी पासे अना माटे मैं प्रोजेक्ट माँ floor जे छे ए लेवल बनावी ने राखे लाखे लाचे एकले आपने काम इजी रहे सवथी पहला आपणे image ने scale करी शूँ आज dimension छे height नो ए height ना dimension थी आपड़े एने scale करी श्केल scale थाई गवचे एटले हवे आज टिपिकल फ्लोर प्लान चे एने आपड़े रेफरेंस तरे के एक 2D लाइन हूँ बनावी दाउचू एटले पछी आपणे आई image ना reference नी जरूर नहीं पड़े मैं जे आँ बद्दाच फ्लोर्स करिया छे ए आपड़े फ्लोर जरे मास बनावी शूँ त्यारे मास मा फ्लोर अपलाई करवा माटे ना levels बनावी ने राख्या छे जरे बन तमारे कोई शेप बनावता हो त्यारे जरूरी नथी कि तम्हें बदाच फ्लोर्स अपलाई करी शको आँ त्यारे मारो एक बेज शेप थाई गवाँ चे आवे हुँ बनावीश मासिंग और साइप पर क्लिक करीश इन प्लेस मासुपर क्लिक करीऊ ओके आने अब नहीं बौडलाईम थी आपने आपने एनए ड्रोह करीश हुँ आपनो शेप आवे आवे आने उनकौपी करीश लगबग मारे 90 डिग्रीज नो ट्विस्ट अप्पू छे इतले मारा मने एनना माटे खाली त्रोणज लेवल ने जरूर छे हुँ अत्यारना लगबग क्वार्टर लेवल उपर पहुंची जेश लगबग 26 माल लेवल उपर हुँ एने पेस करीश align to current view आने rotation आपीश 30 डिग्री नो अगेन आशेप कॉपी करियो आने हुँ half of the height छे त्याँ पहुँची आने परिवखद आशेप ने paste करियो आने rotation आपीश 230 डिग्री इले total sin डिग्री नो रोटेशन थाउ आने आवे छेलले आपणे आपीश 90 डिग्री एक लेके बीजा 30 डिग्री नो रोटेशन छेलला फ्लोर उपर थ्रेडी मां तमने बतावीदू आज जे 0 फ्लोर थी तेचे टॉप फ्लोर सुधी आपणे 90 डिग्री छे आने आ 90 डिग्री ना रोटेशन साथे आपड़ा शेप नी प्रोफाइल थाई गई चे अवे आब 10 शेप्स ने सिलेक करिशू आने यहां थी जेचे create form मां solid form करीशू एटले आर इतना आपणो twist साथे नू बिल्डिंग रेडी थेए गई उचे तामें जोई शको छो finish मास करी नाखी एक उख़त हवे आ मास मां आपणे अत्तियार ना आ इन्या तमने जे देखाये चे मास फ्लोर्ज करीशू एटले के आर जेटले आपण फ्लोर छे ए बद्ध मां आपणे फ्लोर्ज एड करीशू जेरे पण कोई बिल्डिंग मां आपणे कंसेप्शियल स्टेडी करवो हुए त्यारे आपणे आर इतना मासिंग नो यूज करी अन्ये एन्यों मास फ्लोर अन्ये मास बोक्स बनावता हुए चे आतामे जुओ च अत्यार ना मारू twisted building रेडी थेगाऊ चे मासिंग साथे नो अब आपणे फ्लोर ने थिकनेस आपीशू अन्ये आपणे बदी जी surface से बाहर नी building नी एन्ये आपणे ग्लास नी surface थी cover करीशू तो सवथी पेला floor ने आपणे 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 मासिंग माँ जाईशू और यहां तमने देखाईचे floor एचले आपणे floor पर क्लिक करी और बदाज floor ने सिलेक करीशू और create floor यहां जे आपणे जन्रिक 150 mm देखाईचे floor नी thickness 150 mm आऊ शे आपणे देखाईचे 150 mm नी thickness साथे floor थाई गाया चे अवे आपणे रहू छे face त्यारना surface उपर अपणी material आएक building नी surface ने आपणे क्लिक करीऊ यहां थे divide surface उपर क्लिक करीऊ यहला आज ग्रीड बनी गईचे तो आपणे देखाईचे आग्रीड बनी गईचे ए ग्रीड ने आपणे आपणे इन्या एन्ना settings यू ग्रीड अने वी ग्रीड एटले के horizontal ग्रीड अने vertical ग्रीड तो आपणे इन्या horizontal ग्रीड जेचे आपणी 76 फ्लोर से इटले 76 आपीशू आज नंबर 10 से 10 से जरवाद है अत्यार ना आतो थाई ग्रीड खाले तो आ ग्रीड नी उपर मने यू बच्चे ग्लास अने आ बाजू फ्रेम पन जोईएचे तो एन्ना माटे आपणे आज कर्टीन पैनल आपणे अपणे अपलाई करीचे आज सिस्टम अपलाई करीचे एन्ना माटे एक फैमिली बनाई देए अन्ने लाई लाई ये कर्टेन मैट्रिक कर्टेन पैनल जे छे पैटन बेस्ट एन्ने ओपन करिए वरावर एन्ना माटे आज एक पॉइंट एलिमेंट छे ए एड करीशो इन्ना प्रोफाइल माटे आज पॉइंट नी उपड़ आपने बनावीशू एक रेक्टेन्गिलर प्रोफाइल हंड्रेड बाई हंड्रेड नी बनावीशू क्रिक करिए आई याँ थी हंड्रेड एमें आन्ने आई याँ थी हंड्रेड एमें एन्ने मीडल माला वुच्छे एकले मूँ करीशू आपड़े पचास है में आर इतना मुडल मां मारी हंड्रेड बाई हंड्रेड नू रेक्टेंगिलर प्रोफाइल थाई भीजें हवें आपड़े आने आपीशू एक फॉर्म बनावीशू जेथी आपड़ी कर्टेंग पैनल जेचे आएक एनी फ्रेम तैयार थाई जाएं सॉलिड फॉर्म आने आने मटेरियल पण आपी दाईए इन्या थी आपीशू मटेरियल अत्यार ना एलमिन्यम नू छेने मटेरियल इटले आपड़े बनाई दाईए एक अत्यार ना देखाईचे आशाइनी वाड़ूचे आपड़े लेए एक अपलाई करी दाईए ओके ओके अमणा आने टेंपरारी हाइड करना खिये वच्चे अपने ग्लास पन मुको छे फ्रीम दी बच्चे आपने ग्लास पन एड करना खिये एटले आ आखी पैनल ने पकड़िये क्रियेट फॉर्म करिये आना इन्या थी यहने 20 mm नू एक्स्ट्रीजन आतीशू एटले ग्लास नी पैनल रेडी थाई जाशे इन्या ग्लास आल रेडी छे तो ग्लास आपड़ापी दीदो ब्राबर एटले आ थाई आपड़ी एक पैनल नी फ्रेम साथे नो ग्लास रेडी आ वस्तु आपड़े प्रोजेक्ट मा लोड करी नाखिये प्रोजेक्ट वान जेचे एमा 3D मा जोई लईए सिलेक्ट करी कर्टेन सिस्टम जेचे एन्या अन्ये आपड़े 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 आफ़ेमिली जेलाए व्या चे एफ़ेमिली अपलाई करी शूँ आमा थोड़ी वार लाक्षे तमारा कंप्पिटर ना कंफिगरेशन प्रमाणे आनी स्पीड रह शे एथले आईया तमें जोई शकोच वजी 0% छे एथले लोड थता वार लाक्षे आज रितना तमें बधी चारे चार सर्फेस ने आरे ना कर्टेन सिस्टम आपी अने पैट अपलाई करी शकोचो मुल्डेन अने ग्लास ना मटेरिल आउं तमने बताऊ अत्यार ना तमने देखाये चे तेमाया फ्रेम अने वच्चे ग्लास एड थाई गएलोचे इज रितना इज रितना इज आप बधी सर्फेस ने आपने वार लागशे थोड़ी पना आपने आपी देए मटेरियल आप करे का दो ा करे का बधी Vater कै ला Kay क्कुल्डे वपोगरी है क्सि requiring कैप अने वहारं पत्य के गप़माशे पने मेगशे देमाशे क्तिर्पह प्रय अे आपरीस क् Caitlin झाल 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 झाल